मित्रों नमस्कार, sidhayurveda चैनल पर आपका स्वागत है। और लीजिए एक महत्वपूर्ण जानकारी। देखिए, बरसात के मौसम में सांप जो है अपने बिल से बाहर निकल आते हैं और जाने अनजाने में अनेक व्यक्तियों को काट भी लेते हैं। लेकिन यहां मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि प्रत्येक सांप के काटने से व्यक्ति की मृत्यु नहीं होती। अक्सर व्यक्ति सांप के काटने से घबरा जाता है और दिल कमजोर होने के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। तो सांप काटने के तुरंत बाद व्यक्ति को ढाढ़स बंधाएं और उसका उपचार करें। अभी मैं अखबार में पढ़ रहा था, केवल उत्तर प्रदेश में चार महीने के समय में दो सौ व्यक्ति सर्प दंश से मृत्यु हो चुकी है। बहुत दुखदाई है और अक्सर गांव में इस प्रकार का घटना घट जाती है। वैसे सांप जो है बहुत ही डरपोक जानवर होता है, लेकिन फिर भी यदि उसके ऊपर पैर पड़ जाए तो वो अपनी रक्षा में काट लेता है, डंक मारता है। इसके लिए मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण और एकदम सटीक उपचार बताने वाला हूं। आप अपने पास नोट कर कर सकते हैं और किसी को भी सर्प यदि काट लेता है तो उसका उपचार आप बिल्कुल विश्वास के साथ कर सकते हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट अवश्य करूंगा, जो भाई बहन हमसे नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें और बेल आइकॉन अवश्य दबाएं। सबसे पहले मैं आपको स्थानीय उपचार बताता हूं। जिस स्थान पर सर्प ने काटा है उससे लगभग तीन से चार इंच ऊपर किसी कपड़े से बंद लगा दीजिए, कसकर बंद लगा दीजिए। और सर्प काटे हुए स्थान पर एक लाल दवा आती है जो पानी में घोलने से लाल हो जाती है, जिसको Potasiyam permagnet कहा जाता है। उसको चुटकी भर लेकर के और जहां पर डंक मारा हुआ है, जहां खून निकल रहा है, उसमें भर दीजिए, उस पर उसको लगा दीजिए, अच्छी तरह से भर दीजिए उस पर।
आप उसको हाथ से ना भरें, कोई भी दस्ताना पहन के या किसी पन्नी में लेकर के उसको दंश के स्थान पर भर दें। और इसके साथ ही साथ मैं आपको दो होम्योपैथिक दवाई बताने वाला हूं जिनके प्रयोग से व्यक्ति की जान सौ प्रतिशत बच जाती है। सबसे पहले है Eupetorium ayapana, इसका मदर टिंचर आता है। ये आपने सुना होगा कि आक, जिसको आखा बोल देते हैं आम भाषा में, उसी का मदर टिंचर है। इसको आप जो है पिलाते रहें, एक एक घंटे के बाद दस दस बूंद इसकी पिलाते रहें। और इसी के साथ साथ एक मेडिसिन और आती है जिसका नाम है Naza, N A Z A, Naza two hundred. ये सर्प के जहर से ही बनी हुई औषध है। बहुत ही खतरनाक जहरीले सांप के जहर से बनाई हुई औषध है। जैसा कि आप जानते हैं होम्योपैथिक में समान से समान को ही नष्ट किया जाता है। तो Naza दो सौ की छह छह बूंद एक एक घंटे के बाद उस व्यक्ति की जीभ पर डालते जाएं जिसको सर्प ने काटा है। दोनों औषधियां बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप इनको दोनों के दोनों को आधा आधा घंटे के अंतर पर देते जाएं और कुछ ही उस समय के पास आ, आप देखेंगे कि व्यक्ति जो है होश में आने लग जाएगा। यदि वो बेहोश हो गया है उसको सोने नहीं देना है और उसका जो जहर का असर है वो समाप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप एक सफल इलाज कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को अपने पास नोट करके रखें और मैं इनको डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा, आप वहां भी पढ़ सकते हैं, अपने पास नोट करके रख सकते हैं और निःशुल्क सेवा कर सकते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आज मैंने आपको दी है। आप इससे लाभ उठाएं और हमारे साथ बने रहें। वीडियो को लाइक भी किया करें यदि पसंद आता है और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। इसी से हम आपको एक से एक जानकारी लगातार देते रहते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।